Six, five, four, three, two, one, zero.
Ready start. महोदय, आज स्थिति यह है कि एक और हिंदी देश की राष्ट्रभाषा है। देश का बहुसंख्यक वर्ग हिंदी बोलता और समझता है। भारतवर्ष के आठ प्रांतों का राजकाज हिंदी में हो रहा है। देश की सभी महानगरियां हिंदी में ही विचार विनिमय करती हैं। दूसरी ओर यह देखकर दुख होता है कि अब भी कार्यालयों की मानसिकता अंग्रेजी का आग्रह लिए बैठी है। विराम। यह बात हमें कुछ चिंतन के लिए बाध्य करती है। विराम। अगला पैरा। आए दिन विभिन्न भाषाओं में छपी पुस्तकों के विक्रेता और प्रकाशक पुस्तक मेले का आयोजन करते रहते हैं। विराम। हिंदी को छोड़कर पर्याय सभी भाषाओं की पुस्तकों की अच्छी बिक्री हो जाती है। विराम। हिंदी में पाठकों का बढ़ना तो दूर रहा, निरंतर कम होता जा रहा है। आखिर ऐसा क्यों है? क्वेश्चन मार्क। जब जनसंख्या बढ़ती जा रही है और उसके साथ साथ साक्षरता भी बढ़ रही है, तब हिंदी पाठक न बढ़े, यह वास्तव में आश्चर्य की बात है। विराम। लाखों रुपए सेमिनारों और भाषाओं में बहाए जाते हैं। विराम। वस्तुतः अगर पैनी दृष्टि से देखा जाए तो यह मानना पड़ेगा कि इस स्थिति के लिए स्वयं प्रकाशक ही दोषी हैं। विराम। हिंदी का पाठक यह चाहता है कि उसे पुस्तकें सस्ते दामों पर उपलब्ध हों, जैसा कि दूसरी भाषाओं के सस्ते संस्करण निकालते हैं। विराम। हिंदी में अच्छे अच्छे लेखकों और साहित्यकारों की प्रसिद्ध पुस्तकों के सस्ते संस्करण निकालने की हमने कभी भी कोशिश नहीं की। विराम। हिंदी में जितनी भी ग्रंथावलियां निकाली जाती हैं, उनके दाम इतने अधिक रखे जाते हैं कि साधारण पाठक उसको खरीद नहीं सकता। विराम। ऐसा लगता है कि हिंदी की पुस्तकों का प्रकाशन हिंदी पाठकों को दृष्टि में रखकर नहीं किया जाता। विराम। इनका प्रकाशन किया जाता है केवल सरकारी खरीद के लिए। विराम। जहां उद्देश्य ही सरकार पर आश्रित रहना हो, वहां पाठकों की कौन परवाह करेगा और परवाह करने की जरूरत भी क्या है क्वेश्चन मार्क। आज स्थिति हिंदी में प्रकाशित ग्रंथावलियों की है विराम। अगला पैरा। इस माहौल में पाठक यदि निरंतर घटते रहे तो आश्चर्य क्या क्वेश्चन मार्क। शुरू शुरू में जब चाय का आविष्कार हुआ था तब लोगों को चाय के बारे में पता तक न था विराम। इस स्थिति में चाय के वितरक पहले मुफ्त में चाय पिलाते थे, केवल चाय की रुचि पैदा करने के लिए, क्योंकि वे समझते थे कि जब रुचि पैदा हो जाएगी तो वे चाय खरीद कर भी पिएंगे, और यही हुआ। उनकी यह दूरदर्शिता काम कर गई और आज चाय का प्रचलन जोरों पर है विराम। यही बात पाठकों पर भी लागू होती है। अगर पाठकों को पढ़ने की रुचि निरंतर बढ़ती रहेगी विराम। लेकिन वस्तुस्थिति यह है कि आज हिंदी प्रकाशक का ध्यान सबसे पहले अधिक से अधिक मुनाफा कमाने की ओर जाता है विराम। दूसरी ओर प्रकाशक को पाठकों की जेब का अंदाजा बिल्कुल नहीं, या फिर अगर इस बात का अंदाजा है तो उसकी परवाह नहीं है सरकारी अनुदान की किस प्रकार सरकारी अनुदान प्राप्त किया जाए और उसका उपयोग नहीं वरन उपभोग किया जाए विराम। यही कारण है कि आज ऐसे अनुदानों के विरोध में आवाज उठने लगी है विराम स्टॉप।